हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी? फ्रेंड्स, आप सभी लोग का Bihar SI PT का प्रैक्टिस सेट डेली बेस पे चलाया जा रहा है। ये आपका एडुटेरिया का प्रैक्टिस सेट है जो आपका सेट नंबर सेवन है। इसके पहले का भी सारा सेट अपलोड कर दिया गया है, प्लेलिस्ट बना दिया गया है। अगर आप चाहते हैं रिवीजन करना, अगर आपने नहीं देखा है तो उसको जाइए रिवीजन कर लीजिए पूरा बेहतर तरीके से। अगर आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है पूरा बुक का, जिसमें आपको टोटल पंद्रह प्रैक्टिस सेट एक ही बुक में मिल जाएगा, एक ही पीडीएफ में, तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको भी आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और आप सभी लोग का करंट अफेयर का भी प्रैक्टिस सेट चलेगा और बिहार पुलिस कांस्टेबल का भी आपका प्रैक्टिस सेट अब से शुरू हो जाएगा। तो एकदम पूरा अच्छे से प्रैक्टिस सेट लगाइए और रिवीजन कीजिए, ठीक है। चलिए सेट को शुरू कर लेते हैं। पहला प्रश्न है कि भारत में पूंजी निर्माण संबंधी आंकड़े कौन जारी करता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, सीएसओ। देखिए, पूंजी निर्माण संबंधी सभी आंकड़े सीएसओ द्वारा जारी किए जाते हैं। सीएसओ का मुख्यालय देखा जाए तो नई दिल्ली में है। सीएसओ की स्थापना कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, दादा भाई नौरोजी के आकलन के अनुसार वर्ष अठारह सौ सड़सठ से अड़सठ में प्रति व्यक्ति आय कितनी थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा बीस रुपया। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना देखा जाए तो ये आप सभी लोग का पीसी महालनोबिस पे आधारित थी। आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? समाजवादी समाज की स्थापना करना तथा इसमें भारी उद्योग एवं खनिजों की प्राथमिकता दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर कहता है कि बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना किस देश के सहयोग के सहयोग से की गई थी? तो ये किया गया था आपका भूतपूर्व सोवियत संघ रूस के द्वारा। आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है किसने कहा था कि अर्थशास्त्र वास्तविक विज्ञान है? बताइए इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी रॉबिन्स। प्रसिद्ध अर्थशास्त्री रॉबिन्स के अनुसार अर्थशास्त्र वास्तविक विज्ञान है। अर्थशास्त्र के पिता के रूप में एडम स्मिथ को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में निम्न में से कौन सा क्षेत्र तप्त जैव विविधता जैव विविधता स्थल है? तो इसका उत्तर है आपका पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट राइट आंसर हो जाएगा। वर्ष 2020 में इसका थीम क्या था? तो और सॉल्यूशन आर इन नेचर था, ठीक है, इसका थीम भी याद रखिएगा। विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? जैव विविधता दिवस विश्व पूछा गया है, तो बताइए इसका उत्तर क्या होगा? तो इसका उत्तर याद रखिएगा 22 मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट कहता है कि निम्नलिखित में से कौन एक कृत्रिम परितंत्र है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी बगीचा। देखिए वन, तालाब, झील, घास, मैदान, सागर, ये सब आपके प्राकृतिक परितंत्र हैं। पारिस्थितिक तंत्र के उदाहरण याद रखिएगा, जबकि बगीचा, खेत आदि ये सब कृत्रिम परितंत्र के उदाहरण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन न्यूनतम पर्यावरणीय प्रदूषण का उदाहरण है?
तो राइट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन। हाइड्रोजन आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा आप सभी लोग का। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप सभी लोग अपना स्कोर बताया कीजिए। बहुत लोग स्कोर बताते हैं और बहुत कम लोग स्कोर नहीं बता पाते हैं। तो अगर आपको कोई परेशानी नहीं है स्कोर बताने में तो आप स्कोर बता सकते हैं। इससे क्या होता है कि आपको एक आंकड़ा पता चल पाता है कि आपने 60 क्वेश्चन सही किया है, तो आगे आप कोशिश करेंगे कम से कम 70-75 आप टारगेट लेकर चलेंगे। तो इसीलिए मैं आपको बोलता हूं कि कम से कम आप अपना नोट किया कीजिए कि आपने कितना क्वेश्चन सही किया है। अगला है कि भारत सरकार द्वारा भूमि संरक्षण तटस्थता प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया था कब तक? तो ये रखा गया था 2030 तक। ठीक है, कोप 14 सम्मेलन में भारत ने भूमि संरक्षण तटस्थ 2030 तक प्राप्त करने का लक्ष्य रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की जनगणना 2011 के अनुसार भारत के निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा एक राज्य न्यूनतम आबादी वाला राज्य है? तो राइट आंसर आपका पंजाब हो जाएगा। पंजाब उत्तर आप सभी लोग का यहाँ पे हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बारह नंबर। बारह नंबर कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य दो अथवा अधिक देशों के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा को साझा नहीं करता है? तो कौन सा है? तो आपका त्रिपुरा हो जाएगा। त्रिपुरा तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, केवल उत्तर पूर्व में यह असम और मेघालय सॉरी असम और मिजोरम से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गॉडविन ऑस्टिन या के टू जो भारत की सबसे ऊंची चोटी है किस हिमालय क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो ये आपका आता है ट्रांस हिमालय क्षेत्र के अंतर्गत, जो इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कृष्ण राज सागर बांध जलाशय किस नदी पर बनाया गया है? तो ये आपका बनाया गया है कावेरी नदी पर, जो कि आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा सभी लोगों का। चलिए आगे देख लेते हैं। भारत में मानसून की अवधि औसतन कितने समय के लिए विस्तारित होती है? कितने समय के लिए? तो ये देखा जाए तो आप सभी लोग इसका आंसर लमसम 100 से 120 दिन लमसम मेरे को लग रहा है, 120 दिन मान के चलिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी प्रशांत महासागर की धारा नहीं है? तो इसका उत्तर हो जाएगा अगुलहास अगुलहास धारा हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे 16 का सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक शीत स्थानीय पवन है? शीत स्थानीय पवन है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी मिस्ट्रल। मिस्ट्रल आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा 17 का, नोट करिएगा सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी सुमेलन, यानी निम्न में पूछा गया है सही सुमेलित नहीं है, यह आपका पूछा गया है, नदी और गिरने का स्थान है, तो बताइए।
तो सभी ने आंसर किया होगा डैन्यूब कैस्पियन सागर, जो कि आपका यहाँ पे गलत है। डैन्यूब का उद्गम आपका ब्लैक फॉरेस्ट जर्मनी है और गिरने का स्थान काला सागर है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है, देश और राजधानी दिया गया है। तो इसका आंसर कौन करेगा? तो इक्वाडोर बेगोटा, ये आपका गलत है। इक्वाडोर क्वेटो होता है, क्वेटो, ठीक है। कोलंबिया का अगर बात करें बेगोटा किसका है, तो बेगोटा आपका कोलंबिया का हो जाएगा। संकोश नदी किस दो राज्यों के बीच सीमा बनाती है, बताइएगा। तो इसका उत्तर देखिए आपका ट्वेंटी का हो जाएगा ऑप्शन बी, असम और अरुणाचल प्रदेश आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। संकोश नदी उत्तरी भूटान से निकलती है, असम में यह नदी ब्रह्मपुत्र में सम्मिलित हो जाती है। डाफला और सिन्होपो जनजातियां किस प्रदेश में पाई जाती हैं, बताइए। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, अरुणाचल प्रदेश आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। अगला क्वेश्चन, कैथोड किरणें में होता है, तो इसका उत्तर क्या होगा? ऑप्शन डी, द्रव्यमान और आवेश दोनों, याद रखिएगा डी उत्तर हो जाएगा। कार्बन के छह दशमलव जीरो दो तीन गुणे दस के पावर बाईस परमाणुओं का भार कितना होता है? कितना होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, एक दशमलव दो ग्राम होता है। आंसर बी हो जाएगा। तीव्र सीसा विष, विषाक्तन से होने वाली बीमारियों को क्या कहा जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा प्लज प्लम प्लब प्ल बीज में कहा जाता है। आंसर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा अलग है इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ है। चलिए आगे देख लेते हैं कि निम्न में से मैग्नेटाइट का सूत्र क्या होता है। मैग्नेटाइट का सूत्र क्या होता है? तो आपका F E three O four हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। अगर आपका हेमेटाइट का पूछा जाए तो F E two O three हो जाएगा। ठीक है, सॉरी ओ फोर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, समुद्र के जल का शोधन करने के लिए सामान्य रूप से प्रयोग की जाने वाली भौतिक प्रणाली है, तो इसका उत्तर हो जाएगा आसवन। आसवन आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं ट्वेंटी सेवन, वायु में हाइड्रोजन जब जलती है तो क्या पैदा करती है? तो क्या पैदा करती है? तो जल पैदा करती है। आंसर आपका ट्वेंटी सेवन का डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु ऊर्जा के उत्पादन में प्रयोग किए जाने वाला आइसोटोप निम्न में से कौन सा है? निम्न में से कौन सा है? तो यू टू थ्री फाइव हो जाएगा, याद रखिएगा यू दो सौ पैंतीस हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है। नाभिकीय रिएक्टर में नियंत्रित श्रृंखला के द्वारा इसमें ऊर्जा उत्पन्न की जाती है। नाइट्रोजन युक्त उर्वरक के उत्पादन का मुख्य स्रोत क्या है?
तो मुख्य स्रोत देखा जाए तो आपका अमोनिया हो जाएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा। दूधिया मैग्नीशियम में कौन सा क्षारक पाया जाता है? तो कौन सा क्षारक पाया जाता है? तो आंसर आपका ए हो जाएगा, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। क्या हो जाएगा? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस एंजाइम की उत्पत्ति सॉरी किस एंजाइम की उपस्थिति के कारण एचआईवी अपना आकार अक्सर बदल लेता है? तो आंसर बी हो जाएगा, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेशन, क्रिप्टेस हो जाएगा। देखिए रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेशन एंजाइम की उत्पत्ति जो है ये एचआईवी अपना आकार बदल लेता है और दूसरा भी मतलब बड़ा भी हो जाता है इसका। टेबल शर्करा किस प्रकार की शर्करा है? टेबल शर्करा, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सुक्रोज। सुक्रोज एक कार्बनिक यौगिक है जिसे सामान्य टेबल शर्करा के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें आपको मिलान करके बताना है सूची वन और सूची टू को, तो इसको आप अच्छे से मिलान करके बता सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो विटामिन ए ये आपका चला जाएगा रेटिनॉल में, विटामिन डी आपका चला जाएगा कैल्सीफेरॉल, और विटामिन ई आपका चला जाएगा टोकोफेरॉल, और बात करें विटामिन के तो ये आपका चला जाएगा फिलोक्विनोन। तो इस तरीके से आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। विटामिन ई विशेषतः किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो उपकला ऊतकों के सामान्य स्वास्थ्य के लिए। तो आंसर आपका सी हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, मूत्र के स्रावण को बढ़ाने वाली जो औषधि है उसको हम क्या कहा जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी डायूरेटिक हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे 35 का सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्थियों में मांसपेशियों को जोड़ने वाला संयोजी ऊतक क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है? तो कांड्रा कहलाता है, यानी कंडारा, कंडारा हो जाएगा। ये उत्तर आपका 36 का हो जाएगा। अस्थियों को मांसपेशियों में जोड़ने वाला संयोजी ऊतक कंडरा या फिर कंडारा, दोनों ऑप्शन इसमें दिया गया है। जबकि अस्थियों को अस्थियों से जोड़ने वाला यह आपका स्नायु यानी लिगामेंट कहलाता है। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं कि मानव मस्तिष्क में कितने निलय होते हैं। मानव मस्तिष्क में देखा जाए तो चार निलय होते हैं, आप इसको याद रखिएगा। एक पक्षी तथा कीट के पंख कैसे होते हैं? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, समवृत्ति हो जाएगा। आंसर आपका 38 का आंसर सी हो जाएगा। चलिएगा अगला क्वेश्चन, परागण क्या होता है? परागण क्या होता है? तो परागण देखा जाए तो परागकोशों से वर्तिकाग्र की ओर परागकणों का स्थानांतरण होता है। आंसर आपका यहाँ पे 39 का बी हो जाएगा।
परागण दो प्रकार के होते हैं, एक स्वपरागण होते हैं और दूसरा आपका पर परागण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधों में प्रकाश अनुवर्ती संचलन किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो ये किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो ऑक्सीन के द्वारा नियंत्रित किया जाता है, आंसर ए हो जाएगा। समान चुंबकीय क्षेत्र किससे दर्शाया जाता है? ये किससे दर्शाया जाता है? तो समांतर रेखाओं से दर्शाया जाता है, आंसर आपका बी हो जाएगा सभी लोगों का। बहुल मापी का प्रयोग किसके मापन में किया जाता है? बताइए। तो 42 का उत्तर देखा जाए तो आपका इनमें से सभी हो जाएगा, धारा, वोल्टता और प्रतिरोध हो जाएगा आंसर आप सभी लोग का। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश मात्रक नहीं है? सदिश मात्रक इनमें से कौन सा नहीं है? तो समय हो जाएगा। सदिश आपकी जो राशि होती है विवेग होता है, बल, विस्थापन, त्वरण, संवेग, विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय प्रेरण, कोणीय, ये सब आपको सदिश में आता है। अगर अदिश पूछा जाए तो द्रव्यमान, चाल, आयतन, कार्य, समय, ऊर्जा, विद्युत धारा, दाब, ताप, ये सब आपका किसमें आता है? अदिश में आता है। चलिए आगे देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस भौतिक मात्रा के युग्म की समान विमाएं हैं? तो आंसर आपका कार्य एवं ऊर्जा हो जाएगा, आंसर आपका बी हो जाएगा। एक पौधे पर पुष्पन होने के लिए उत्तरदायी हार्मोन कौन सा है? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी फ्लोरीजेन। फ्लोरीजेन आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वास्तविक गैस निम्न में से किस स्थिति में एक आदर्श गैस के रूप में क्रिया कर सकती है? 46 का आंसर क्या हो जाएगा? 46 का उत्तर देखा जाए तो निम्न दाब और उच्च तापमान हो जाएगा, आंसर आपका ए हो जाएगा सभी लोगों का। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि किस अधिनियम द्वारा भारत में प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की गई थी? बताइए। 47 का उत्तर क्या होगा? तो इसका हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम जो 1935 में हुआ था। ठीक है, इसके बारे में जान लीजिए कि इसमें आपको पांच प्रकार का था, प्रांतीय स्वायत्तता, केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना, उसके बाद चार था, आई थिंक चार ही था, संघीय न्यायालय की व्यवस्था, भारत परिषद का अंत। ठीक है, इसके प्रमुख उपबंध दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन, किसी धर्म विशेष के संवर्धन के लिए करों के भुगतान की अनिवार्यता से मुक्ति से गारंटी दी गई है, अनुच्छेद किसमें? तो अनुच्छेद का नाम याद रखिएगा, अनुच्छेद 27 हो जाएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49 क्या कहता है कि निम्न में से कौन भारत के राष्ट्रपति के विवेकाधिकार के अंतर्गत आता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रधानमंत्री की नियुक्ति। क्या हो जाएगा? प्रधानमंत्री की नियुक्ति। निम्नलिखित में से कौन से भारतीय संसद के संगठक हैं?
तो आंसर आपका एक दो तीन हो जाएगा, राष्ट्रपति, लोकसभा, उसके बाद तीसरा आपका राज्यसभा। ये तीन को, तीनों को मिला करके ही संसद कहा जाता है। चलिए आगे देख लेते हैं। अ, अगला है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत अवशिष्ट अधिकार का अर्थ क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, अधिकार जिनको केंद्रीय सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची में स्पष्ट सर्वप्रथम रूप से शामिल नहीं किया गया है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस समिति की रिपोर्ट में लोकपाल और लोकायुक्त संस्थाओं की स्थापना की सिफारिश की गई थी? तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका उत्तर देखिए प्रथम प्रशासनिक सुधार समिति हो जाएगा। आंसर आपका 52 का ए हो जाएगा। नगर प्रशासन का कौन सा प्रकार छोटे शहरी क्षेत्रों का नियंत्रण करती है? तो इसका उत्तर आपका नगर पालिका परिषद हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे 53 का बी हो जाएगा। राज्य के अधीन क्या है बताइए? राज्य के अधीन क्या है? तो आंतरिक एवं बाह्य दोनों संप्रभुता हो जाएगा। आंसर आपका सी हो जाएगा। राज्य के चार अनिवार्य तत्व हैं, जनसंख्या, राज्य क्षेत्र, उसके बाद सरकार, संप्रभुता, राज्य की संप्रभुता का आशय, ये सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। भारत के सुप्रीम कोर्ट को किस क्षेत्र के तहत केंद्र और राज्यों के बीच विवादों का निर्णय लेने का अधिकार है? तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर हो जाएगा वास्तविक मूल न्याय न्यायाधिकार। तो आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। सीमा प्रबंधन विभाग किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। ठीक है, याद रखिएगा सभी लोग। चलिए आगे देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है। कहता है 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को देश के संविधान निर्माताओं ने हिंदी को डैश की स्थिति प्रदान करने का फैसला किया है। तो राइट आंसर देखा जाए तो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, संघ की आधिकारिक भाषा। क्या हो जाएगा? संघ की आधिकारिक भाषा आंसर हो जाएगा। ये आपका मैथ्स का क्वेश्चन है, तो इसको आप पीडीएफ डाउनलोड करके लगा सकते हैं। हम जीएस पे आते हैं, ठीक है। एकमात्र गवर्नर जनरल कौन था जो यहूदी संप्रदाय का था? 63 यहूदी संप्रदाय का था। तो सभी ने आंसर अब तक कर दिया होगा। आपका लॉर्ड रीडिंग हो जाएगा, जो कि ए उत्तर यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुलु वंश का अंतिम शासक कौन था? तुलु वंश, तो इसका उत्तर आपका सदाशिव हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। भगवत गीता पर भावार्थ दीपा नामक बृहद टीका किसने लिखा?
तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा ज्ञानेश्वर। ज्ञानेश्वर आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला है कि तृतीय बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? किसने किया था? तो ये किया था मोगली पुत हो जाएगा, मोगलीपुत तिस्त। तो करेक्ट आंसर आपका छाछठ का बी हो जाएगा। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन 255 ईस्वी में पाटलिपुत्र में किया गया था। सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र किस अभिलेख से प्राप्त होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा हाथी गुफा अभिलेख। आंसर आपका सड़सठ का डी हो जाएगा। हाथी गुफा अभिलेख का संबंध कलिंग राजा खारवेल से है। इसमें सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप लागू की थी? तो ये लागू किया गया था वेलेजली वेलेजुअली वेलेजली के द्वारा। आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। ठीक है, आंसर याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है कि प्रेस सेंसरशिप। अगला क्वेश्चन, लखनऊ में अठारह की क्रांति को दबाने वाला ब्रिटिश नायक कौन था? तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी कैंपबेल। कैंपबेल आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा 69 का। तो 70 देख लेते हैं, 70 क्या कहता है। चलिए, कैबिनेट मिशन किस तिथि को दिल्ली पहुंचा था? तो ये पहुंचा था 24 मार्च 1946 को। ठीक है, और इसमें तीन सदस्य थे जो सभी को पता होना चाहिए और इम्पॉर्टेंट है। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, चार ऑप्शन दिया होता है और इसमें से पूछता है कि कैबिनेट मिशन में जो सदस्य होते हैं वो इनमें से कौन नहीं है। तो नाम तीनों का याद रखिएगा, स्टेफोर्ड क्रिप्स, पैथिक लॉरेंस और आपका वी अलेक्जेंडर। तो तीनों का नाम आप सभी लोग के जुबान पे होना चाहिए क्योंकि ये आपका पॉलिटी का क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। चलिए आगे देख लेते हैं। इसमें आपको संस्था और स्थापना वर्ष दिया गया है, मिलान करके बताना है। तो देव समाज देखा जाए तो अठारह सौ सड़सठ में इसका स्थापना हुआ था, आर्य समाज का 1875 में, और बात करें नौ नौजवान सभा यह आपका 1926 में, और बात करें विश्व भारती तो यह आपका हुआ था 1912 में। चलिए आगे देख लेते हैं कि किसे बिना ताज का बादशाह कहा जाता है। बिना ताज का बादशाह कहा जाता है तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी को। आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि खासी विद्रोह का संबंध किस राज्य से है? तो ये आपका देखा जाए तो असम से है, असम आपका उत्तर हो जाएगा, जिनका नेतृत्व तीरथ सिंह ने किया था। लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन की घोषणा कब की थी?
तो 20 जुलाई 1905 हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। किस मुगल शासक को घृणित कायर कहा जाता है? तो राइट आंसर देखा जाए तो फर्रुख सिहर हो जाएगा। आंसर आपका 75 का ऑप्शन डी हो जाएगा। जहांदार शाह को लंपट मूर्ख के नाम से जाना जाता है, ये तो जहांदार शाह को भी आप याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको लंपट मूर्ख के नाम से जाना जाता है। जम्मू एवं कश्मीर के नए उपराज्यपाल प्रशासक कौन बने हैं बताइए? 76 तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मनोज सिन्हा हो जाएगा। अगला है कि वैश्विक शांति सूचकांक 2020 में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है बताइए? 77 का उत्तर देखा जाए तो आप सभी लोग का क्या हो जाएगा? तो आइसलैंड हो जाएगा। आंसर आपका सी हो जाएगा। थोड़ा बहुत आप सभी लोग को बाहर का शोर सुनाई दे रहा होगा, इसको आप इग्नोर करिएगा, ठीक है। विश्व शरणार्थी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है बताइए? 78 का उत्तर क्या हो जाएगा? सभी को पता है, ऑप्शन ए हो जाएगा 20 जून। इसका थीम याद रखिएगा एवरी एक्शन काउंट्स, ठीक है। हाल ही में देश का पहला गैंडा संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र कहाँ पे खोला गया है? तो ये आपका खोला गया है कहाँ पे? तो पटना में, पटना बिहार हो जाएगा आप सभी लोग का आंसर। स्वच्छ भारत रिवॉल्यूशन पुस्तक के लेखक कौन है? तो पुस्तक के लेखक कौन है? तो परमेश्वर अय्यर हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। नए संसद भवन के निर्माण हेतु किस कंपनी ने अनुबंध हासिल किया है बताइए? तो आंसर आपका टाटा प्रोजेक्ट्स हो जाएगा, ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। गायों के संवर्धन एवं संरक्षण हेतु किस राज्य ने गौ कैबिनेट गठित किया है? गौ कैबिनेट गठित किया है तो आपका मध्य प्रदेश हो जाएगा, आंसर आपका बी हो जाएगा। हाल ही में विश्व का सबसे गर्म एवं बड़ा ज्वालामुखी किसे घोषित किया गया है? तो ये घोषित किया गया है पहोनू, पहोनू हो जाएगा आंसर। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें कोविड नाइन्टीन अवधि में पहली बार ई लोक अदालत प्रारंभ हुई है? तो इसका आंसर क्या होगा 84 का? तो 84 का आंसर बिहार हो जाएगा, आंसर डी हो जाएगा। आरोग्य सेतु ऐप जो भारत सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है संबंधित है किससे? तो ये तो सिंपल सा है, सभी को आंसर पता ही होगा। इसका आंसर हो जाएगा कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना वायरस से ये आपका संबंधित है। स्टार्स निम्नलिखित में से किस मंत्रालय या फिर विभाग की केंद्र प्रायोजित योजना है बताइए? तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षा मंत्रालय, ए उत्तर हो जाएगा। निम्न में से किस राज्य की पहली और एकमात्र महिला मुख्यमंत्री रही सैयदा अनवरा तैमूर का दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया है? तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी असम। हाल ही में सिम्बैक्स 20 संयुक्त नौसैनिक अभ्यास किन देशों के बीच संपन्न हुआ है?
तो ये संपन्न हुआ है सिम्बैक्स, याद रखिएगा सिम्बैक्स यानी एस से सिंगापुर और आई से आपका इंडिया हो जाएगा, भारत और सिंगापुर। किसान सूर्योदय योजना निम्न में से किस राज्य में प्रारंभ की गई है? तो ये आपका प्रारंभ किया गया है गुजरात राज्य में, आंसर सी हो जाएगा। किसे ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है सचिन अवस्थी को, आंसर बी हो जाएगा। गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों को फ्री इंटरनेट देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है, बताइए। तो ये बन गया है केरल। केरल आपको जो गरीब लोग हैं उनको फ्री इंटरनेट प्रदान करने का पूरा भूमिका निभाएगा। बच्चों के लिए दुनिया की पहली ट्राम कार लाइब्रेरी की शुरुआत कहाँ पे की गई है? तो ये किया गया है आपका कोलकाता में, आंसर सी हो जाएगा। कृषि वस्तुओं जैसी सब्जी, फल आदि के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य तय करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? तो भारत का पहला राज्य देखा जाए तो आपका केरल राज्य हो जाएगा, आंसर आपका यहाँ पे देखा जाए तो ए हो जाएगा। 2014 और 2018 के बीच बाघों की आबादी में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है? तो आई थिंक देखा जाए तो इसका आंसर हो जाएगा 33%, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। अगला है कि जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन 2020 का आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो ये आपका किया गया है यूएसए, अमेरिका, आंसर ए। पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ पे प्रस्तावित है? तो ये आपका प्रस्तावित है भारत में। नासा का सनराइज मिशन कब तक शुरू किया जाएगा? तो ये किया जाएगा 2023 तक। स्वच्छता सर्वेक्षण रिपोर्ट 2020 के अनुसार 1 से 10 लाख तक आबादी वाले शहर में सबसे स्वच्छ शहर आपका कौन सा है? तो सबसे स्वच्छ शहर देखा जाए तो आपका अंबिकापुर हो जाएगा, आंसर आपका डी हो जाएगा। नीति आयोग द्वारा जारी नवाचार सूचकांक 2019 के अनुसार बड़े राज्यों में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो एक क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से दिया जाएगा, तो आप इसको बता सकते हैं कमेंट के माध्यम से, सिंपल है, या तो आप सर्च कीजिए, सर्च करेंगे तो कुछ और भी आप डिटेल पढ़ पाएंगे, ठीक है। इसीलिए मैं आपको एक क्वेश्चन डेली देता हूँ। आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के अनुसार सेवा क्षेत्र में प्रतिशत वृद्धि है, तो इसका आंसर हो जाएगा 6.9%, ये उत्तर हो जाएगा। तो साथियों आप सभी लोग का 100 क्वेश्चन समाप्त हो गया है कम समय में, तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और जो लोग पीडीएफ को डाउनलोड नहीं किए हैं, पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसको डाउनलोड कीजिए, रिवीजन कीजिए, रिवीजन कीजिए। जितना रिवीजन करेंगे उतना आपको डाउट क्लियर होता चला जाएगा और अपना घर पे उस डाउट को क्लियर पूरा बेहतर तरीके से करेंगे। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही मिलते हैं।